होग हो जड़ी है हलोगार सबी लिभार से नेकड्र उटो हम लोग फ़िर से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट तो आज माइनिंग होने वाला सिर्फ और सिर्फ हमों तगड़ा वाला माइनिंग करने वाले और देखना यह कि क्या में exchanger जão है कितना बिलता है कितना नहीं मिलता है आप लोगने पचले सदम से देखा था हम लोग गय offenses or demharma विकल्ट बायों में मिला था एक डेजर्ट टेंपल जहां से में बहुत सारी निया था मतलब बहुत सारा बहुत साए गनपाउडर 춤 कुछ आइरें वेगरा भी मिला था जिसे अमने अपना सूस बना लिया और मेरे पास मातर ऑइरन बचा हुआ है और जो कि कुछ आइरं मिला था हमें उससे हमने बना लिया вп समय बचे हुए मात्र 2 बाonds तो भाई आझ माइनिंग के लिए Agent जाने वाले और कोसिझ करेंगे कि आज देखने का छोड़ों workers मिलने का तो समय मैंसाना के दर्शन तक नवहें मैंक्राफ्ट मेरा तो सब्ढ़ मेंना पुर्ण टाउर्च वगदा तयार कर लिया धेर सारा टॉर्च तो अल्मोस्ट फॉर्टी टॉर्चेज हैं भाई अपने पास बहुत सारे टॉर्च वगदा बना लिया है अब भाई चलो फरावर से चलते हैं अपने माइन तो देख सकते हो गाईज पानी के रास्ते हम लोग आ चुके हैं यहां पे माईनिंग में और इस तरफ तो आप लोगों ने देखा तक क्या है क्या नहीं है अब तो आज हम लोग पूरा इधर explore करने वाले हैं देखते हैं क्या होता है क्या मिलता है क्या नहीं मिलता है तो देख सकते हो इधर मैंने लगा रखा है और एक तरफ इधर कुछ रास्ता वेगरा जा रहा है एक बार इधर भी explore कर लेते हैं कोशिस करना है कि आज डाइमंड मिले जाए क्योंकि अभी तक डाइमंड का दर्सन नहीं हुआ है डाइमंड चोड़ो भाई कम से कम मुझे आईरन ही धेर सारा मिल रहा तो भाई मैं खुस हो जाओंगा कि चलो भाई मिला तो चलो यहाँ पे मुझे मिल चुका है रेड स्टोन तो फरावर से इसको कलेक्ट करते हैं और भाई आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा था का इस मैंने पूरा अपना विलेजर्स वगरा कमा दिया है सब कुछ भाई खतम हो चुका है लेकिन मैंने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि मैं इसी को कंटिनियू करने वा हले हैं जैसे हो जो भी हो reinfor पूरा अपना रेल ट्रैक क्रिएट करेंगे अपना दूसरा वीलेज खो जएएंगे और वहां से हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे बाई मतलब एक्सपोर्ट नहीं इम्पोर्ट करने और आज पूरा हम लोग इधर चारों तरफ माइन को पूरा एक्स्प्लोर करने वाले हैं और अपना जो भाई माइन है इसका बात ही अलग है क्योंकि विलेज के जस्ट बगल में हैं और भाई काफी बड़ा देखो भाई ये क्रीपर लोग यार कहीं भी आ जाते हैं क्रीपर जॉंबीज भाई आज तो बहुत मिलने वाले क्योंकि आज बहुत देर तक माइनिंग करने वाले हैं कोसिस तो यही रहेगा भाई कि धेर सारा कम से कम हम लोग आईरन तो लेके जाए और मैं आप लोग को पता दूँ कि अभी तक भाई मैंने कोई भी अभी तक फार्म आट करना स्टार्ट कर दें कम से कम भाई कॉबल स्टोन फार्म तो हम लोग क्रीट करीन लेंगे अभी क्योंकि अपने पास धेर सारा रेड स्टोन वेगरा लावा वेगरा सब कुछ है जो भी रिक्वार्मेंट चाहिए होगा तो हम कोसिस करने वाले हैं कि नेक्स्ट एपिसोड में अपना जो आटोमेटिक जो यह होगा क्या बोलते कोबल स्टोन फार्म उसको हम लोग बना लेंगे तो चलो फटापर से चलते हैं यहां पे केव हैं नीचे एक मिनट भाई काफी ज्यादा अंधेरा इज़े टॉर्चे वगरा लगा देते हैं फटापर से तो लो भाई यहां पे ब्लॉक्स वगरा इसको हटाते हैं फिलाल तो एक मिनट ओ भाई यह देखो यार अगर मैं यहां से स्ट्रेट निकल जाता आज मेरा मरना तय था भाई देख सकते हो नीचे कितने सारे जॉंबीज और भाई यहां से डीप है यहां से गिड़के ही मर जाता भाई जॉंबीज का दो बात अटा वह अब मारते वह तो अलग ह बसता है भाई अभी मेरे पास 4-8 बचाई है गिड़के ही मर जाता काम ओ भाई यहां भी सीरियसली क्या खतरनाक भाई किस्मत है मेरा सीरियसली भाई देख सकते हो अभी अगर मैं गलती से भी गाईस वहां पर पैर रखता सीधे नीचे जाता बचने का कोई चांस नहीं था यहां भी हम गोल्ड मिल चुका है फरावर से हम गोल्ड को कलेक्ट करते हैं भाई मतलब क्या ही वहो सकते हैं अभी देख सकते हो अभी तुरन्त मरते-मरते बचा अब यहां भी अगर माईस में आते हो तो एक चीज का ध्यार रखना दूर से ही माईन किया करो क्योंकि कभी भी माइन में जाओ और देख सकते हो भाई साहब क्या नीचे है भाई देख सकते हो पूरा जॉम्बी और स्केलेटन्स का ठेट लगा हुआ है और भाई मेरा टॉर्च भी चला गया चलो कोई बात नहीं फिलाल तो आगे चलते आगे बाई एक जॉम्बी साहब खड़े है इनका अभी हम लोग बेंड बजाने वाले हैं चलो भाई आजाओ आजाओ नहीं आने वाला मुझे जाना पड़ेगा चलो चलते हैं वह खतरनाक वाला बाई तो मिने पास हाट कम था मैंने गलती किया बाई मुझे ब्रेड खा लेना चाहिए उसके बाद ही जाना चाहिए ल अब कोसिस करना कि आने वाले एपिसोर्स में कोई भी नुब्रापंती ना हो कोई भी ऐसा चीज ना करें जो कि अपना बरबादी का कारण बने तो फिलाल तो भाई देखो नीचे उसको भी एक्स्प्लोर करेंगे समया आएगा धीरे-धीरे वहां भी जाएंगे वहां भी स उसको तो मुझे कवर करना होगा क्योंकि भाई अगर हम लोग यहां पर आते हैं क्या पता अचानक से हम लोग सीधे घुज जाए इधर और नीचे चले जाना अपना द्रत हो जाए तो फिलाल भाई सेफ्टी बहुत जरूरी है तो यहां पर मैं डर्ट लगा देता हूं कि अगर कभी भी मैं यहां पर आता हूं तो यह तो पता रहा है कम से कम कि आगे मुझे नहीं जाना है तो चलो फटा फट से अब यहां से निकलते हैं और चलते हैं दूसरे तरफ अपने आगे माइन के तरफ एक्स्प्लोड करते हैं और वहां पर देखते हैं क्या मिलता है बहुत सारे स्केल्टन्स और जॉंबी वगड़ा थे तो भाई मैंने उन लोग को डिस्पॉन करने के लिए मैंने पूरा जितना हो सके उतना मैंने सामने टॉर्च लगा दिया था भाई मैंने माइनिंग अगड़ा कुछ नहीं किया था इधर आप लोग देख सकते हो तो चलो देख सकते हो यार डाइमन्ड सिरियसली मुझे यह नहीं उम्मेर था कि इतना असानी से हम लोगो डाइम द्री आने माला है भाई सीरियसली भाई पहली बार मुझे Minecraft में diamond मिला है यार पहली बार अभे यार कहां गिर रहा है यार मेरे पास आ जाए first time भाई हमे diamond मिला है भाई और पहले बार का खुसी भाई आप लोग को बता नहीं सकता कि कितना ज्यादा खुसी होता है first time diamond मिलना तो आप लोगों ने भी experience किया होगा भाई अगर खेला होगा Minecraft तो अगर पहली बार अगर आप लोग को कोई diamond मिलता है उसका खुसी ही अलग होता है और यहां पर देख सकते हैं उपर गाईज वाल वेगर आप बहुत सारा redstone है फिर इधर iron वेगरा बहुत कुछ पड़ा हुआ है यहां से मुझे नहीं लगता है कि माइन वगड़ा हो पाएगा हो भी गया तो हां क्योंकि वहां पर और भी सारे redstone पड़े हुए हैं तो भाई फड़ावट से मुझे दूसरे ब्लॉक्स वगड़ा लगा कि फिर जाना होगा नीचे से सब कुछ collect करके क्योंकि वहां पर और भी मुझे दिख रहा है कि और भी वहां पर रेड़ स्टोन वगड़ा है अभी हम लोग कुछ भी नहीं छोड़ सकते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा स्कार सिटी होने वाला और भाई आप लोगो बता दू कि आप लोगो पता ही होगा बताने वाला क्या बात है कि जितना वहां और भी अर्टमेटिक फ़ाम मनता है उसमें रेडं स्टोन भाई भवत कंपॅशरी है पहले तो भाई रेड को सर्वाइवल वर्ल मनाने वाले हैं यहीं सर्वाइब करेंगे हमने सारा और maps कर लिया है देख सकते हो अपने पास हो गया एक सफिशेंट और मैंने यह एक बनाया था सपाई ग्लास तो बहं यह देखो सपाई ग्लास का बहीं काम को कि जैसे कि भाई यहां पर मुझे द्याइमंड मिला अब भाई मुझे उमीद है कि कहीं और कहीं डाइमंड वगाड़ा छुपा ना हो एक बार देख लेते हैं पुड़ा स्पाय ग्लास से तो चारों तरफ पर अच्छे से देख लेते्गा क्या पता भाई ऐसे ही कहीं पढ़ा हो उपर डाइमंड वगाड़ा क क्योंकि बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था वाई कि ऐसे दिवाल पर भाई मुझे दो डाइमंड मिल जाएंगे यार मैंने पूर्ड एक्सप्लोर कर लिया कहीं भी मुझे डाइमंड वेगरा नहीं मिला तो अब फिलाल हमें जाना है आगे के तरफ और यहां इधर एक्सप्लोर करना भाई इधर कुछ तो नहीं है एक बार देख लेते हैं यहां टॉर्चेज लगा देते हैं कहीं ऐसा नहों भाई सब कुछ क्लियर क्लियर दिखे कम से कम कहीं ऐसा नहों उपर डाइमंड वेगर प बहुत ज्यादा कमी हो चुका है और भाई अपने पास तो गोलम भी नहीं है जो हम लोग बना सके या तुरंट से कर सके फिलाल भाई अब मेरा माइनिंग के बाद एक ही मकसद होगा कि कहीं से कैसे भी हो जैसे भी विलेजर्स को ले आना है जो भी करना पड़े जैसे भी कर आने वाला वीडियो और ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है अब भाई भूल जाओ कि अब नुब्रापन्ति होने वाला है क्योंकि धीरे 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 करके हम लोग भी सीख रहे हैं और वहीं जैसे जैसे वैसे और धीरे धीरे प्रोव होते जाएंगे कोई दिक्कत वाला बात नहीं है और भाई देखो सामने भाई टॉर्च अगरा मैंने नहीं लगाया है तो सामने काफी ज्यादा अंधेरा है तो फिलाल दो भाई देखो रेड़ स्टोन भड़के भाई किसी ने अटक तो किया भाई लगता है स्केलेटन्स अगरा आग हो गया चलो कोई दिकत नहीं है पिछले एपिसोड में है पिछले के पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा भाई मुझे सीड तक यूज करने नहीं आ रहा था लेकिन अब भाई मैं सीख चुका हूं तो अब वैसा कोई दिकत नहीं होने वाला है अब तो भाई देखना इनका सील्ड का कैसे मैं यूस करता हूं और इलों का बैंड बजाता हूं लाल तो यह जॉंबी भाई को तो मैं ऐसे ही टपका दूंगा चल भाई खता मज़ा अब बारी एस्केलेटर्स का के थोड़ा सा लाइफ में गेंड कर लेने दो भाई ठूंप चलो अब तुम्हारी बारी जलो मि кажघंग हो गया मजात थोड़ी है बाई कि हमजब आव मार दो मुझे कोई दिक्कत नहीं है चलो फरावरत से चलते हैं और यहां भाई अपने पास कि टॉर्चेज वेगरा है अभी पड़ा हुआ है तो टॉर्चेज निकाल लेते हैं क्योंकि अभी आगे फिर से कुई अटाइक किया है क्या ही बोल सकते हैं इन लोगों से तो भाई इसके पास देखो वह कैसा है लग रहा है कोई बात नहीं आधि खता हो जा वो गया बहुत दिन जी लिए चलो पर इसका बैंड मैंने बजा दिया है रिपस सामने प्यातार कोई बात नहीं में धी यूज्ट है आपम पने पास थोड़ा थोड़ा ही अपना डीवाल भी नीछ फिसकल नहीं सीटार कस्ट में आएंगे तो कम से कम दीखेगा तो भाई की देखो नाम लेते भाई सैतान हाजीर हो जाते हैं इन लोग का तो अलगी चक्कड है गया भाई यह कहां गिडिया अच्छा नीचे गिडिया चलो भाई इनका इनका गेम बजाते हैं पर तो अपना लाइफ बहुत ज्यादा कम हो ग चल चलो हो गया बहुत दिन तेरा भी हो गया यह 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 लिए भाई लोग इसका भी गेम बजा दिया मैंने क्रिटिकल वाला डैमेस भाई अगर दो पर जाया न तगड़ा वाला तो यह लोग का बैंड बच जाता है कोई दिक्कत नहीं होने माला इसमें तो चलो भाई काफ बच लगा और गया बोली रहा था बस एक ही फिट का मैमान था यह और गया इसका बैंड बजा दिया मैंने और मैं आप लोगो बता दो कि अगर कोई स्कुल्टा आपको मार रहा है पीछे से लगातार और आपका लाइफ बहुत कम है तो बचने का सिर्फ एक ही तरीका है साम पास सकते हो एक नट एक मिनट ऑभाई यह लोग गंदार अमेज देते हैं यार एक मिन रुक जा भाई रूक जा यह ले खतम और भाई अपने पास ब्रेड तो भरबर के भाई मैंने ब्रेड पूरा भरबर के लाया यह देख भाई जॉंबी के अब यार मुझे थोड़ा तो माइन कर लेने दो यार तुमसे फाइट ले लूँगा भाई टेंसन मतलो तुम सब को चुन-चुन के मारने वाला हूं लेक सब्सक्राने का देर है क्या तगड़ा वाला भाई माइन मिला है देख सकते हो बहुत मस्त माइन है अपने पास और चारो तरफ भाई पहले लगा देते हैं फराफर से यह देखो क्या ही भाई सीरियसली सेम वह कॉंसेट किस पर है एक मिनट भाई साब अब यार यह पॉजन अब यह देखो यार तीन हाट पे लागे छोड़ दिया यार इसने मुझे अब यार मुझे लगा गया यार भाई पहले फटाफर से भागते हैं यहां से पीछे ही पड़ी होगी पहले फटाफर से फिर ब्रेड वागरा लेते हैं अब इनका गेम बजाते हैं चलो भाई यहां ठीक कर के जितने आएंगे उतने मारेंगे भाई आजाओ चाहिता है यह ले खतंता हो गया गेम बज़ गया जिंदा मकरी जिंदा है ऐसले ह्चित बाइस है यह डाउन की यार भाई वहां चलो यह पहले तो अपना गोल्ड वेगरा माइन करते हैं फरफर से तो दिवाल पे गोल्ड और फर्स पे रेड स्टों भाई बस उठाते जाओ उठाते जाओ मस्त वाला भाई माईन है अपना तगड़ा माईन है मैं इसको अच्छे से पूरा कवर करके रखा था भाई देख देखा यह आपने पूरा मैंने बाउंडरी वेगरा बना के रखा था क्योंकि क्या होदा था कि आरन गोलम वगरा चले जाते थे वहाँ पर तो फिलाल तो फरावर से चलो सब कुछ कलेक्ट करते हैं कि करके और भाई मैं आप लोगों को बता लेता हूं कि आप लोगों ने पिछला एपिसोड नहीं देखा तो आप लोग जा के देख लेना भाई क्योंकि बहुत तगड़ा वाला है वहाँ पर हम लोग डेजर्ट बाय बताने का तो आप लोग कॉमेंट करके जरूर से बताना कि किस तरीके से विलेजर को स्पॉन करा सकते हैं क्योंकि एक ही तरीका है अब मुझे तो जहां तक यहीं पता है कि अब विलेज खोजना पड़ेगा और क्योंकि मैं विलेज ही खोजने गया हुआ था उदर तो अब मैं बोली रहा था कि रेल के थुरू हो या जैसे भी हो मुझे विलेजर्स लाना होगा तो भाई एक आइडिया तो आ चुका है मुझे यह देखो भाई पॉजनस अब यार यह लोग गचब भाई लाइफ ले जाते हैं यार देखो भाई लगतार हाट कम हुए जा रहा जली से फरावर से चलो बैट लेते हैं और भाई मैं आप लोग को बता दू कि मुझे यही समझ में आ रहा है कि फिलाल तो मुझे विलेज खोज के और वहाँ पर रेल ट्रैक भी चाना होगा या फिर बोट के थुरू जैसे भी हो वैसे विलेजर्स को लाना होगा अगर उसरा टेकनीक पता हो विलेजर्स को स्पॉन कराने गा तो आप लोग हमें कॉमेंट करके बता सकते हो और आप लोग गाईड करते रहना आगे कि कैसे कैसे हमें आगे सर्वाइवल में बढ़ना है और क्या क्या चीज हमें create करना होगा क्या-क्या और भाई अपने हम अपने खर को भी जो की बहुत सस्ता वाला है कि देखो भाई मै इसको मारने तो आ गया भाई लेकिन मैं लिटरलj भॉस किया भई मैं भागो यार भागो भाई अभे यार यह देखो यार क्या गंदा मेरा हाट ले जाए है भाई भाई लिटरली आप लोगों ने देखा मातर आधा हाट का हम लोग बच चुके थे भाई मुझे लगा कि बच गया भाई मेरा गेम फड़ावर से पहले निकलते हैं यहां से भागते हैं दूसरी क्योंकि मक्री वहां पर हम लोग निकलने का रास्ता तो खोज लिया लेकिन यहां से कुछ नजर नहीं आएं सामने पर यहां से फीर एक मक्री स्पान हो जाएगी उपर के रास्ते यहां से निकल जाता है और माइन साफ्ट को भाई हम लोग बाद में एक्स्प्लोर करेंगे अभी हम लोग बिल्कुल एक्स्प्लोर नहीं करने वाला है क्योंकि अपने पास अभी ज्यादा यह नहीं है क्या वो दे टॉर्चेज वगरा भी ज्यादा नहीं है कि हम लोग पूरा माइन साफ्ट को एक् पारा था भाई लिटरली मूव नहीं कर पारा था महां से माइन साफ्ट को फिर कभी एक्स्प्लोर करेंगे और भाई माइन साफ्ट में बहुत सारा रेल्वेग पड़ा हुआ है उसको उखार के ले जाने वाले हैं और देखो भाई इसको नीचे से भी चैन नहीं है देखो य यह ले भाई अब यार इधर से लग नहीं रहा चलो दूसरे सरफ से चलते इनका बैंड बजाते हैं पहले थोड़ा सा बस खोपरी दिखाते अपना बात देख भाई यह ले यह ले पट से हैट शॉट वाई अपना लाइव देखो यार बैंड बजा दिया यार इसने लाइ अब हम लोग बरने वाले आगे के तरफ और इधर आसपास थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करेंगे क्योंकि यहां पर मैंने गोल्ड वगड़ा देख रखा था पहले तो यहां से कुछ गोल्ड वगड़ा उठाएंगे और एक मिनट कुछ अजीव सा चीज है इधर देख ले अब पहले देखो भाई जिससे मैंने स्पाई ग्लास बनाया था उसका भी मुझे यूज नहीं पता था लेकिन मैं जब नीचे आया था एक्स्प्लोर करने तो मुझे कुछ यूनीक सा दिखा था तो मैं उठाके ले गया था इसको तब पता चला कि भाई इससे स्पाई ग् लगा देते हैं और कुछ इधर साथ अच्छा एक में यहां पर पड़ा हुआ है तो आइन को उठा लेते हैं आइन नहीं छोड़ने वाला मैं बिल्कुल भी क्योंकि बहुत ज्यादा इसकार सिटी बहुत तगरा इसकार सिटी हुआ था तो भाई एक कुछ तो हुआ भाई अब याद यहां पे क्रीपर बलास्ट हुआ भाई था यह तो भाई मैं बच गया नहीं तो अपना यह नहीं पर कझाशी जैसे तैसे एकंगे काम करते हैं थोड़ा बहुत ब्लॉक्स उठा लेते हैं क्योंकि पता नभी यह ब्लॉक्स वगरा का क्या काम होगा हो सकता है सब उठालेते ब्लोक्स उठालेते जो भुल लो तो अब हो गया यहां से करते हो ज् questioning हो जुका है अब कैसे सब हो क्योंकि जस्ट पीछे मैं माइन करी रहा था जस्ट पीछे आके भाई क्रीपर ब्लास्ट हो गया तगड़ा वाला और अब हम लोग देखो भाई यहां से निकलने वाले हैं अपने विलेज के तरफ तो आज हम लोगोंने बहुत कुछ क्लेक्ट किया है धेर सारा गोल्ड धेर सारा रेड स्टोन और भाई दो डाइमंड किस्मत अच्छा था भाई दो डाइमंड भी मिल चुका है और भाई आइरन भी बहुत सारे हो चुके हैं और नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग कुछ न कुछ या तो फार्म बनाने वाले हैं या तो भाई अपना घर रेनोवेट क करने वाले हैं क्यूंकि इतना सस्ता घरा आदे क्सीने माइनक्राफ्ट में बनाया ओगा ये मुझे पता चल चुका है नोब्रा पंती गश्रा भाई पे दीरे दीरे और देखो भाई अपना सस्ता घर वहाँ पे सामने पड़ा है तो इसको हम लोग पूरा रेनोवेट करने वाले हैं एक छोटा ही घर बनाएंगे फिलाल क्योंकि बाद में काशल हो अगर आप भी बनाने वाले हैं और बहुत कुछ हम लोग चेंज कर देने वाले है तो वीडियो को एंटक देखना और चनल पे नयो हो या पुराने हो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और कॉमेंट करके बताते रहना और देखो भाई अपना सस्ता घर सिरियसली भाई पूरे मायन क्राफ्ट सिरीज में भाई किसी का उठा लो मैं बता रहा हूं सबसे सस्ता egर मेरा ही मिलेगा भाई इससे सस्ताघर हो इ San रखता बुड़े माइनक्राफ्ट में बता दे रहा हूं मेरे से अच्या तो भाई विलेजर्स बना लेते हैं यार विलेजर्स का देखो यार मेरे से ज्यादा अच्छा है कोई दिक्कत वाला बात नहीं है आज के लिए बस इतना ही अब साध हम लोग अपने घर को सब्सक्राइब करते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक कर गाईस